कपास में तेजी का दौर हुआ शुरू। दरअसल फसल की कम आवक और अधिक मांग के कारण भारतीय कपास की कीमतें पचपन हजार रुपये से बढ़कर अट्ठावन हजार रुपये प्रति कैंडी पहुँच गई हैं। अंतर्राष्ट्रीय कपास की कीमतों में आ रही तेजी का असर भारतीय कीमतों पर देखने को मिल रहा है। जानकारों का कहना है कि ऊँची कीमतें निर्यात को प्रभावित कर रही हैं। भारतीय कपास की फिजिकल आवक धीमी होकर डेढ़ लाख गांठ प्रतिदिन रह गई है, जिसमें गुजरात का योगदान बयालीस हजार गांठ का प्रतिदिन का है। दरअसल पिछले दो महीनों में कपड़ा बाजार की बेहतर मांग से स्पिनिंग इकाइयों की प्रॉफिटेबिलिटी प्रभावित होती दिखाई दी है। हालाँकि विशेषज्ञ मान रहे हैं कि ऊँची कीमतों से आगे चलकर export प्रभावित हो सकता है। कुल मिलाकर देखा जाए तो बाजार में उतार चढ़ाव, डिमांड सप्लाई की गतिशीलता और बाहरी स्थितियों जैसे कारकों से प्रभावित हुआ है। लगभग एक साल तक सुस्त मांग के बाद पिछले दो महीनों में कपड़ा बाजार में मांग में सुधार देखने को मिला है और वैश्विक स्तर पर फरवरी के दौरान कपास की कीमतों में सुधार हुआ है और आगे भी तेजी की संभावना के साथ यह रुझान जारी रहने की उम्मीद जताई जा रही है। कपास की बड़ी कीमतों के कारण कई राज्यों में स्पिनिंग इकाइयों को प्रॉफिटेबिलिटी बनाए रखने में काफ़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा है। स्पिनर एसोसिएशन गुजरात के उपाध्यक्ष का कहना है कि लगभग दो महीने तक कपास की कीमतें पचपन हजार रुपये प्रति कैंडी के स्तर पर कारोबार कर रही थी, जिससे निर्यात मांग अच्छी खासी बनी हुई थी। हालाँकि कीमतों में हालिया वृद्धि ने फिर से हमारी निर्यात प्रतिस्पर्धा को प्रभावित किया है। फरवरी में सूती धागे की कीमतें दो सौ पैंतीस रुपये प्रति किलो से बढ़कर दो सौ पचपन रुपये प्रति किलो तक पहुँच गई हैं, लेकिन इससे अंतर्राष्ट्रीय बाजार में भारतीय कपास फिर से महँगा हो गया है। वर्तमान में नए निर्यात ऑर्डर लगभग दो सौ तिरपन रुपये प्रति किलोग्राम पर उपलब्ध हैं, जिसमें खरीदार देश के बंदरगाह पर माल भेजने के लिए ट्रांसपोर्ट, माल ढुलाई, ये सब खर्चे शामिल हैं। दरअसल निर्यात के लिए सरकारी प्रोत्साहनों पर विचार करने के बाद भी निर्यात जो है वो अव्यवहार्य बना हुआ है। पिछले कुछ महीनों में घरेलू मांग अच्छी रही है, लेकिन जानकारों का कहना है कि yarn की कीमतों में बीस रुपये प्रति किलोग्राम की बढ़ोतरी से निर्यात कहीं ना कहीं प्रभावित होता दिखाई दिया है। ऐसे में बाजार जानकार मानकर चल रहे हैं कि आगे आने वाले दिनों में कपास की कीमतों में तेजी का दौर बना रह सकता है। Bureau report, market times TV.